जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 27 अप्रैल 2023 गुरुवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान विष्णु जी की कृपा से आज 12 में से पांच राशि वालों को भाग्य का विशेष साथ मिलेगा। इन पांच राशि वालों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज वैशाख मास शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है, गुरुवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और कर्क राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के चौवालीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छह बज के तिरपन मिनट पर होगा। आज राहु काल दोपहर एक बज के सत्तावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर तीन बज के छत्तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा दक्षिण दिशा में। तो आज के दिन आप दक्षिण दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। दक्षिण दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के बावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज कोई बड़ी खुशहाली आपके जीवन में आने वाली है। आज अपनी निजी संपत्ति खरीदने का प्लान आप कर सकते हैं या कोई नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए दिन काफी फायदेमंद रहेगा। कार्य क्षेत्र में आपके प्रदर्शन से अधिकारी लोग काफी प्रभावित होंगे और मेहनत से कठिन कार्यों को आसानी से आप पूरा कर लेंगे। कामकाज में अच्छा मुनाफा आपको मिलेगा। आज स्वास्थ्य भी आपका बेहतर रहेगा। दूसरों के साथ मधुर संबंध और व्यवहार रहेगा। कामकाज के संबंध में दूर की यात्राएं संभावित हैं।
आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास शुद्ध घी का दिया जला करके चने की दाल अर्पित करें और ओम बृहस्पति नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज वृषभ राशि वालों को अपनी सोच और व्यवहार को संतुलित अवश्य रखना चाहिए। आभूषण और वस्त्र खरीदने के प्रबल योग हैं। बिजनेस में नए प्रयोग करने से आगे बढ़ने के अवसर आपको मिलेंगे। किसी तरह की कोई चुनौती आपके सामने आज आ सकती है। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में आज लगना चाहिए, जो बेहतर रहेगा। आज मन को एकाग्र रखेंगे तो आपको काफी फायदा मिलेगा। मन में आज वैसे प्रसन्नता बनी रहेगी। प्रेम संबंधों में संवेदनशीलता आपको देखने को मिलेगी, इसीलिए आज सोच समझ करके बोलें। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री राधा कृष्ण जी के पास मिश्री का भोग लगा करके तुलसी दल चढ़ावें और ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज खुद को साबित करके दिखा देंगे। किस्मत के सहारे आपको कोई बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकेगी। किसी अच्छी जगह घूमने फिरने का आज आपको अवसर मिल सकता है। अपने ऊपर से काम का बोझ किसी से शेयर करके थोड़ा हल्का महसूस कर पाएंगे। दिन की शुरुआत प्रसन्नता के साथ होगी। आज व्यापारी वर्ग को विशेष रूप से अच्छे परिणाम मिलेंगे, जिससे धन लाभ के योग बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पीले फल का दान करें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कर्क राशि के लोगों के लिए आज का दिन मेहनत भरा रह सकता है। व्यावसायिक गतिविधियों में सुधार आएगा। पुराने समय को भूल करके आगे बढ़ेंगे तो आपको सफलता मिलेगी। किसी भी अनबन को जल्दी ही सुलझाने की कोशिश कर लें।
महिलाओं का दिन घर में कार्यों में व्यतीत होगा। अपने मित्र या परिचित से आज आपकी मुलाकात होगी, जिसके कारण आपके चेहरे पर मुस्कान रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 9 है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पीली मिठाई का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज घर वालों की उम्मीदों पर खरा आप उतरेंगे। मन में शांति बनी रहेगी। आय के नए स्रोत मिलने से आर्थिक स्थिति की परेशानियां आज दूर हो जाएगी। रचनात्मक कार्य करने का अवसर भी आपको मिलेगा। आपकी सलाह पर चलकर कोई पढ़ाई के क्षेत्र में बेहतर परिणाम प्राप्त कर सकता है। आज सेहत आपकी सामान्य रहने वाली है। सोच योजनाबद्ध आपकी रहने वाली है, इसीलिए कामकाज में भी आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आज आपको भाग्य का साथ 86% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास आटे का शुद्ध घी का दिया जला करके पीला फल अर्पित करें और ओम बृहस्पतये नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपका मौज मस्ती में व्यतीत हो सकता है। आपकी छवि और अधिक मजबूत हो जाएगी। संपर्क और संबंधों से आपको विशेष लाभ मिलेंगे, सफलता भी मिलेगी। अपनी प्रॉपर्टी की किसी भी जानकारी को गुप्त रखना आपके लिए बेहद जरूरी रहेगा। व्यक्तिगत काम से ज्यादा व्यावहारिक कार्यों में रुचि आपकी रहेगी। नौकरी आदि को लेकर कोई लापरवाही बिल्कुल नहीं करें। आज कारोबार में वृद्धि के योग हैं। स्वास्थ्य भी आज आपका उत्तम रहेगा। आपके द्वारा दी गई सलाह दूसरों के काफी काम आएगी। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री राधा कृष्ण जी के पास पंचमेवा का भोग लगा करके तुलसी दल चढ़ावें और ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि परिवार में हर्षोल्लास का वातावरण आज रहेगा।
लोहे धातु के कारोबार करने वालों के लिए दिन काफी अच्छा है। आपको आर्थिक रूप से अपने सगे संबंधियों से मदद मिलने के योग हैं। अपनी डेली रूटीन में आप कुछ बदलाव कर सकते हैं। आपको परिवार का साथ अवश्य मिलेगा, इसीलिए आज हिम्मत नहीं हारें और आने वाले कठिन स्थिति को डटकर उसका सामना करें। आज का दिन उत्साह से भरा रहेगा। आज के दिन किसी भी कार्य की शुरुआत करने से अच्छा फल मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पीला अनाज दान करें और ध्वजा का दान करें। यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपनी अपेक्षाओं को संतुलित आपको रखना चाहिए। कुछ लोग परिवार में अपनी बात साबित करने के लिए आतुर भी हो सकते हैं। किसी आउटडोर एक्टिविटी में हिस्सा आप ले सकते हैं। कामकाज से संबंधित अच्छे और व्यापारिक आइडिया आपके दिमाग में रहेंगे। आज के दिन चुस्ती फुर्ती के साथ अपने प्रत्येक कार्य को बहुत ही आसानी से आप पूरा कर लेंगे। विद्यार्थी वर्ग को परीक्षा प्रतियोगिता में सफलता के योग हैं। मन को एकाग्र अवश्य रखें। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात पीपल के वृक्ष के पास चने की दाल अर्पित करें। ओम बृहस्पतये नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज धनु राशि के जातकों को बड़े से सम्मान और सहयोग पूर्ण रूप से मिलेगा। दूसरों से आगे निकलने की इच्छा आज तेज आपकी हो सकती है। आर्थिक स्थिति में कुछ बड़े परिवर्तन होने के योग हैं। व्यापार व्यवसाय में अनुभव आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। गलतियां दोहराने से आपको बचना चाहिए। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। आपके अंदर बोलने की जो कला है, जो आपको किसी भी क्षेत्र में कामयाबी के शिखर पर पहुंचाने में मददगार साबित होगी। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पंचामृत का नैवेद्य अर्पित करें, तुलसी दल चढ़ावें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें।
ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मकर राशि के लोगों में आत्मविश्वास की अधिकता रहेगी। जल्द ही अपना मकान बनाने या खरीदने की तैयारी आप शुरू कर सकते हैं या प्लानिंग आदि कर सकते हैं। उत्साहपूर्वक व्यावसायिक योजनाओं को पूरा कर लेंगे। अपने आप को किसी नए परिवर्तन के लिए तैयार भी आप रखें। आज भाग्य का साथ भी आपको मिलने वाला है। आपका अपने मित्र या परिचितों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। तो आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री राधा कृष्ण जी को पंचमेवा का भोग अर्पित करके ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कुंभ राशि के लोग अपनी बुद्धिमानी से सब काम पूरा कर लेंगे। घर से कुछ मीठे खाकर निकलने से आपके सारे काम बन जाएंगे। शासन सत्ता का सहयोग भी आपको मिलेगा। थोक व्यापारियों के लिए दिन काफी फायदेमंद है। प्रॉपर्टी और रुपए पैसे के लेन देन को लेकर बहुत अधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता है। नौकरी आदि करते हैं तो प्रमोशन प्रमोशन आदि की संभावना ज्यादा रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में पीली मिठाई का भोग अर्पित करें, तुलसी दल चढ़ावें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता आपको मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज मन मर्जी के कार्यों के लिए उत्सुक ज्यादा रहेंगे। यह समय आपके लिए ऊर्जादायक भी रहेगा। परिवार के किसी मामले पर अपनी पकड़ बनाकर रखने की आवश्यकता आपको रहेगी। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी के योग हैं और कहीं से अचानक धन लाभ या उपहार आदि आदि आपको मिल सकता है। आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुखमय बनाने में मदद मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपके कार्य की सराहना होगी। आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान राधा कृष्ण जी को कच्चे दूध में केसर मिला करके, मिठाई आदि मिला करके भोग अर्पित करें, तुलसी दल चढ़ावें। ओम क्लीम कृष्णाय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।